स्टूडेंट्स, अब तक हमने मार्केट में दो चीज़ का मुख्य रूप से अध्ययन किया है। एक पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति है, दूसरा एकाधिकार की स्थिति है। वास्तव में देखा जाए तो बाजार में वास्तविक रूप में न तो पूर्ण प्रतियोगिता पाई जाती है, न ही एकाधिकार पाया जाता है। पूर्ण प्रतियोगिता में हमने ये बात की थी कि पूर्ण प्रतियोगिता में बाजार की वह कंडीशन है जिसमें अनेक फर्में समरूप वस्तु का उत्पादन करती है, जबकि व्यवहार में देखा जाए तो वस्तुएँ पूर्ण समरूप नहीं होती है। जब पूर्ण प्रतियोगिता की धारणा जो है उसमें यह माना जाता है कि सभी फर्मों का उत्पाद एक जैसा होता है, बिल्कुल भी उसमें अंतर नहीं होता है, जबकि वास्तव में ऐसा नहीं होता है। दूसरी चीज़ हमने ये देखी कि एकाधिकार की कंडीशन होती है जिसमें बाजार में किसी वस्तु का एक ही विक्रेता और उत्पादक होता है और वह ऐसी वस्तु का उत्पादन करता है जिसका कोई निकट स्थानापन्न नहीं होता है। व्यवहार में देखा जाए तो ऐसा एकाधिकार भी नहीं पाया जाता है। हर वस्तु की कोई ना कोई स्थानापन्न या पूरक वस्तु होती है और इसी प्रकार से हर firm के द्वारा जो बनाई गई वस्तु है वो पूर्ण रूप से समरूप नहीं हो सकती है। किसी न किसी रूप में थोड़ा सा थोड़ा सा भी डिफरेंस हो पर उसमें डिफरेंस होगा ही होगा। तो देखा जाए तो जो पूर्ण प्रतियोगिता की धारणा है और एकाधिकारी की धारणा है, ये दोनों एक सैद्धांतिक धारणाएं हैं। वास्तव में न तो पूर्ण प्रतियोगिता पाई जाती है, न ही एकाधिकार पाया जाता है, वरन इससे कुछ और स्थिति वास्तव में मार्केट में पाई जाती है जिसे अपूर्ण प्रतियोगिता की संज्ञा दी जाती है। यानी बाजार में न तो पूर्ण प्रतियोगिता है, ये भी एक सैद्धांतिक विचार है, न ही एकाधिकार है, ये भी एक सैद्धांतिक विचार है। बाजार में वास्तव में जो स्थिति होती है उसे अपूर्ण प्रतियोगिता की संज्ञा दी जाती है और अपूर्ण प्रतियोगिता में दयाधिकार की स्थिति हो सकती है, एकाधिकृत प्रतियोगिता की स्थिति हो सकती है और अल्पाधिकार की स्थिति हो सकती है। तो दयाधिकार की स्थिति क्या होती है, इसके बारे में हमने एक शॉर्ट वीडियो बनाया था जिसमें आप समझ पाए होंगे कि दयाधिकार क्या होता है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता किसे कहा जाता है। एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता जो मैंने लिखा, बाजार की वह कंडीशन है जिसमें एक से अधिक उत्पादक मार्केट में होते हैं और वह समरूप निकट स्थानापन्न वस्तु का उत्पादन करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता क्या होती है और इसकी क्या-क्या विशेषता है। एकाधिकारात्मक का मतलब है बाजार की वह स्थिति जिसमें एक से अधिक फर्में होती है और एक से अधिक फर्में परस्पर समरूप वस्तु का उत्पादन करती है। आप मार्केट में जाएंगे, आप नहाने का साबुन लेने जाएंगे तो आपको बहुत सारे नहाने के साबुन मिल जाएंगे। सभी फर्मों का उत्पाद एक ही काम करता है, नहाने के काम आता है, पर सबका रंग रूप, पैकिंग डिजाइन ये अलग-अलग होती है। सब एक दूसरे के स्थानापन्न है। आपको लक्स से नहाना है लक्स से नहा लीजिए, आपको अगर आपको गोदरेज की साबुन चाहिए, आपको लाइफबॉय चाहिए, आपको डोव चाहिए, आपको और भी कोई साबुन चाहिए, तो बहुत सारी मार्केट में साबुन अवेलेबल है, आप उनमें से कोई सी भी एक ले सकते हैं। आप टूथपेस्ट करना चाहते हैं, टूथपेस्ट लेना चाहते हैं, तो बाज़ार में बहुत सारे ब्रांड है, क्लोजअप है, प्रॉमिस है, इसके बाद में आपका नीम वाला है, डाबर है, पतंजलि है, बहुत सारे टूथपेस्ट मार्केट में। तो एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार की वह कंडीशन होती है जिसमें बहुत सारे क्रेता होते हैं और बहुत सारे विक्रेता होते हैं, पर प्रत्येक विक्रेता की वस्तु दूसरे विक्रेता से कुछ अलग होती है। समरूप वस्तु होती है पर कुछ रूप में वह अलग होती है। ऐसी कंडीशन जिसको होती है उसे एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता कहते हैं, क्योंकि इसमें फर्मों की संख्या एक से अधिक होती है, इसलिए इसको एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता कहते हैं। अब इस प्रतियोगिता में क्या है, अगर हर firm का अपना प्रोडक्ट है उसमें एकाधिकार है, इसलिए एकाधिकार शब्द भी इसके अंतर्गत आया है और प्रतियोगिता भी इसके अंतर्गत आई है। तो बाजार की वह कंडीशन जिसमें एक से अधिक फर्में हैं, सभी फर्में समरूप वस्तु का उत्पादन, समरूप सभी फर्में एक दूसरे से कुछ अलग प्रोडक्ट बनाती है, पर उनका निकट स्थानापन्न प्रोडक्ट होता है। मतलब समरूप का मतलब एकदम जैसा एक सेम नहीं होता है, वो हर प्रोडक्ट अपने आप में यूनिक होता है, पर ऐसा प्रोडक्ट होता है जिसके बहुत सारे स्थानापन्न होते हैं। एक गोद मान लीजिए लक्स साबुन वाले ने साबुन बनाई है, वो नहाने की एक साबुन है, पर उसके बहुत सारे स्थानापन्न है। उसके जो है विजिल साबुन है, गोदरेज साबुन है, डोव साबुन है, लाइफबॉय साबुन है, बहुत सारे ऐसे साबुन हैं जो उसके स्थानापन्न के रूप में है। तो यहाँ हम बात करेंगे कि एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता की क्या-क्या विशेषताएं होती है। देखिए, इस प्रतियोगिता में अनेक क्रेता होते हैं और अनेक विक्रेता होते हैं। मार्केट में आप जाएंगे तो हम बोल रहे हैं कि मान लीजिए जो बाथिंग सोप है उसमें एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता है, टूथपेस्ट में एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता है, जो बहुत सारे ग्रोसरी आइटम उसमें एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता है। तो इनमें बहुत सारे क्रेता है और बहुत सारे विक्रेता है। आप बाजार में जाएंगे तो साबुन बनाने के लिए बहुत सारे विक्रेता है, सर्फ बनाने के लिए बहुत सारे विक्रेता है, टूथपेस्ट बनाने के लिए बहुत सारे विक्रेता है और बहुत सारे क्रेता है। वस्तु विभेद होती है, हर की वस्तु विभेद होती है। लक्स साबुन अपने आप में यूनिक है, लाइफबॉय साबुन अपने आप में यूनिक है। तो हर, हर की प्रोडक्ट विभेद होता है। वस्तु विभेद किस प्रकार से होता है इसका हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें हम डिफरेंट करेंगे। यहाँ हमको ये चर्चा करनी है कि हर, हर उत्पादक का वस्तु विभेद होती है। किस किस रूप में विभेद हो सकती है? देखिए, हर का जो प्रोडक्ट है वो नाम के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है, तो सबका वस्तु विभेद, हर प्रोडक्ट का वस्तु विभेद होता है, हर कंपनी का प्रोडक्ट अलग होता है।
पर हर कंपनी ऐसा प्रोडक्ट बनाती है जो दूसरे का निकट स्थानापन्न है। यानी आप साबुन बनाने के लिए लक्स एक कंपनी है, लक्स के बहुत सारे सब्सटीट्यूट्स है। इसी प्रकार से आप और कोई प्रोडक्ट लेते हैं, पेस्ट लेते हैं, तो आप पतंजलि का पेस्ट यूज़ करते हैं, पर बहुत सारे subsitute है। आप कोलगेट कर सकते हैं, प्रॉमिस कर सकते हैं, क्लोजअप कर सकते हैं, डाबर का कर सकते हैं, बहुत सारे और अदर प्रोडक्ट है उनको यूज कर सकते हैं। इस प्रतियोगिता में कोई भी firm आ सकती है और कोई भी firm जा सकती है। इस प्रतियोगिता में भी फर्मों को पूर्ण प्रतियोगिता की तरह आने जाने की स्वतंत्रता रहती है। कोई भी firm साबुन, नहाने के साबुन बनाने में प्रवेश कर सकती है, पेस्ट बनाने में प्रवेश कर सकती है और कोई भी firm छोड़कर जा सकती है। यानी इस प्रतियोगिता में फर्मों के आने जाने पर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होता है। किसी भी firm को इस प्रकार का प्रोडक्ट करने के लिए लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं होती है। वह अपना उत्पादन कर सकती है और बाजार में जिस रेट पर वो बेच सकती है उसे बेच सकती है। तो कोई भी firm आ सकती है और कोई भी firm इसमें जा सकती है। इस प्रतियोगिता में हर firm का उद्देश्य अपने लाभ को अधिकतम करना होता है। कोई भी firm जन कल्याण की भावना से इसमें कार्य नहीं करती है। यानी पेस्ट बनाने वाली कंपनियां इसलिए पेस्ट नहीं बना रही है कि उपभोक्ताओं के दांतों में सड़न हो जाएगी, उनके मुंह से बदबू आएगी, वो अपने लाभ की दृष्टि से अपना पेस्ट बना रही है। इसी प्रकार से जो बाथिंग सोप बनाने वाली कंपनियां हैं वो इसलिए नहीं बना रही है कि लोग अच्छे से नहा धोकर तैयार रहे, रेडी रहे, इंडिया वाले अच्छे दिखे, वो अपने लाभ की दृष्टि से ऐसा करती है। तो यहाँ जो सारी की सारी फर्में हैं वो अपना उन सबका उद्देश्य किसी भी प्रकार का कोई जन कल्याण करना नहीं होता है, उनका उद्देश्य लाभ अधिकतम करना होता है। तो वह अपने प्रोडक्ट को जितना मैक्सिमम रेट पर वो बिक सकता है वो बेचने का प्रयास करती है। पर इस प्रतियोगिता में प्रॉब्लम क्या है कि हर firm ऐसा प्रोडक्ट बनाती है जिसके बहुत सारे subsitute अवेलेबल होते हैं, बहुत सारे स्थानापन्न होते हैं। इस कारण से कोई भी firm रेट बहुत ज़्यादा नहीं रख सकती, क्योंकि उसको पता है कि अगर रेट ज़्यादा रखी जाएगी तो उपभोक्ता के द्वारा दूसरी firm का प्रोडक्ट खरीद लिया जाएगा। इसके अलावा देखिए, इस प्रतियोगिता में फर्मों को आने जाने की स्वतंत्रता रहती है। तो अल्पकाल में अगर असामान्य लाभ हो रहा होता है तो उस लाभ से आकर्षित होकर नई फर्में मार्केट में प्रवेश कर जाती है। जैसे साबुन बनाने में बहुत ज़्यादा लाभ है तो कुछ नई फर्में आएगी जो पहले कुछ और बना रही थी वो भी साबुन बनाना प्रारंभ कर देगी, तो बाजार में साबुन की पूर्ति बढ़ जाएगी और पूर्ति बढ़ जाएगी तो कीमत गिरेगी और जो असामान्य लाभ है वह सामान्य लाभ में कन्वर्ट हो जाएगा। अल्पकाल में यदि इस प्रतियोगिता में हानि हो रही है तो कुछ फर्में तो हानि को स्वीकार करेगी, हानि हानि के बावजूद वह उत्पादन को जारी रखेगी, जबकि कुछ फर्में हानि को देखकर मार्केट छोड़कर चली जाएगी। तो जब कुछ फर्में मार्केट छोड़कर चली जाएगी तो बाज़ार में वस्तु की पूर्ति घटेगी, और जब बाज़ार में वस्तु की पूर्ति घटेगी तो वस्तु की कीमत बढ़ेगी और जो हानि है वो सामान्य लाभ में कन्वर्ट हो जाएगी। तो कहने का तात्पर्य है कि इस प्रतियोगिता में दीर्घकाल में firm को सामान्य लाभ ही प्राप्त होता है, जैसे कि पूर्ण प्रतियोगिता में होता है। जहां पर भी फर्मों को आने जाने की स्वतंत्रता होगी वहां दीर्घकाल में सामान्य लाभ ही प्राप्त होगा। हाँ, अल्पकाल में हो सकता है कोई firm को असामान्य लाभ प्राप्त हो, कोई को सामान्य लाभ प्राप्त हो, और अल्पकाल में हो सकता है कुछ फर्में हानि भी उठाए, पर दीर्घकाल में इस इन इस प्रतियोगिता में चूंकि फर्मों को आने जाने की स्वतंत्रता होती है, इस कारण से सभी फर्मों को सामान्य लाभ की प्राप्ति होती है। इस प्रतियोगिता की एक और विशेषता है कि इस प्रतियोगिता में हर firm अपने प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा बेचना चाहती है। इसके लिए वह विज्ञापन पर भारी मात्रा में व्यय करती है। आप मार्केट में देखेंगे तो टूथपेस्ट का बार-बार एड देखते हैं, साबुन का बार-बार आप एड देखते हैं, इसी प्रकार से आटा कंपनी अपना एड देती है, इसी प्रकार से नमक वाली कंपनी अपना एड देती है। यानी जो भी इस प्रतियोगिता में प्राय हर firm विज्ञापन के माध्यम से अपनी बिक्री को बढ़ाने का प्रयास करती है, क्योंकि यहाँ क्या है, फर्में गैर कीमत प्रतिस्पर्धा करती है। उनको पता होता है कि एक firm कीमत कम करेगी तो दूसरी फर्में भी कीमत कम कर देगी, इसलिए प्राय इस प्रतियोगिता में firm अपनी बिक्री को बढ़ाने के लिए कीमत कम करने का सहारा नहीं लेती है, वरन वो क्या करती है, ज़्यादा से ज़्यादा विज्ञापन के माध्यम से उपभोक्ताओं के मन में यह बिठाने का प्रयास करती है कि उस कंपनी का प्रोडक्ट दूसरी कंपनी की तुलना में ज़्यादा अच्छा है, इसलिए उपभोक्ता उसी को ही ज़्यादा खरीदे। इस प्रकार से इस प्रतियोगिता में भारी मात्रा में विज्ञापन पर व्यय किया जाता है। इस प्रतियोगिता में साधनों की कीमतें और तकनीकी ज्ञान को स्थिर माना जाता है। ये माना जाता है कि जो उत्पादन के साधन है, भूमि, पूंजी, श्रम, प्रबंध, साहस, तो भूमि को जो लगान दिया जाता है, पूंजी को जो ब्याज दिया जाता है, मजदूर को जो मजदूरी दी जाती है, प्रबंधक को जो वेतन दिया जाता है और साहसी को जो लाभ दिया जाता है, वो लगभग स्थिर रहता है, यानी उत्पादन के साधनों की कीमतें स्थिर रहती है और जिस तकनीक से उत्पादन किया जा रहा है वो भी स्थिर रहता है। प्राय इसमें ये माना जाता है कि इनमें परिवर्तन नहीं होता है, क्योंकि सभी फर्में हैं, आपस में compitition है। एक firm तकनीक को चेंज करेगी और उसकी लागत कम आती है तो सभी फर्में वही तकनीक लेकर आएगी और अपनी लागत को कम करेगी। क्योंकि एक firm की अगर लागत कम होती है और वो अपने प्रोडक्ट की रेट गिरा लेती है तो बाकी सारी फर्मों को मार्केट से बाहर होने का खतरा होता है। तो सामान्य रूप से इस प्रतियोगिता में हम ये मानकर चलते हैं कि उत्पादन के साधनों की कीमतें भी स्थिर रहती है और तकनीकी ज्ञान भी स्थिर रहती है। इस प्रतियोगिता में भी एकाधिकार प्रतियोगिता की तरह यदि ज़्यादा प्रोडक्ट बेचना है तो फर्मों को अपनी रेट कम करनी पड़ती है। इस कारण से इस प्रतियोगिता में जो मांग वक्र है वो पूर्ण प्रतियोगिता की तरह एवरेज रेवेन्यू ये मांग वक्र गिरता होता है, एवरेज रेवेन्यू बराबर demand कर्व और मार्जिनल रेवेन्यू। किस प्रकार से गिरता होता है इसको समझते हैं। मांग वक्र गिरता होता है, इसको हम लास्ट में इसको मिटाकर अब भी देखेंगे। सभी फर्मों का मांग वक्र लगभग समान होता है, लगभग सभी फर्मों का मांग वक्र एक जैसा होता है। प्राय लगभग एक रेट पर सभी फर्में समान पूर्ति करना चाहती है और लागत भी समान आती है, क्योंकि इस प्रतियोगिता में विभिन्न प्रति-, फर्मों के बीच में प्रतिस्पर्धा होती है। प्रतिस्पर्धा के चलते यदि एक firm की लागत कम आती है, उसके पास कोई ऐसी तकनीक होती है जिससे उसकी लागत कम आती है, तो सारी फर्में उसी तकनीक को यूज करती है। क्योंकि यदि एक firm की लागत कम होती है और बाजार में वह कीमत कम कर देती है तो बाकी सारी फर्मों को बाजार से आउट होने का खतरा है। तो सामान्य रूप से इस प्रतियोगिता में फर्मों की लागत भी लगभग समान होती है और मांग वक्र भी एक जैसा ही होता है। यानी जो, अ, इस प्रतियोगिता में अलग-अलग कीमत पर मांग सभी फर्मों की लगभग एक जैसी होती है। दूसरी एक और चीज़ है, इस फर-, इस प्रतियोगिता में सभी फर्में ऐसे व्यवहार करती है जैसे उन्हें बाजार की पूर्ण जानकारी है। हर firm इसमें एक नेता की तरह व्यवहार करना चाहती है और वह ऐसे व्यवहार करती है कि उनके बाजार, उनको उनके बाजार के मांग वक्र की पूर्ण जानकारी है और उसको ध्यान में रखते हुए वह एडवर्टाइज पर खर्च करती है। तो आप समझ, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ पाए होंगे कि किस प्रकार से एकाधिकार, एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता, जिसको इंग्लिश में monopolisticcompetition कहा जाता है, उसमें बहुत सारी फर्में होती है। हर firm का प्रोडक्ट, हर firm का प्रोडक्ट अलग होता है, पर बहुत सारे उसके निकट स्थानापन्न होते हैं। समरूप प्रोडक्ट नहीं होता है, हर का प्रोडक्ट अलग होता है, पर उसके बहुत सारे स्थानापन्न होते हैं और इसका मांग वक्र गिरता हुआ होता है। अगर आपको क्वांटिटी 1 बेचनी, 2 बेचनी, 3, 4, 5, 6, तो आपको price को कम करना पड़ेगा। price यहाँ टेन रुपीज है तो यहाँ नाइन रुपीज़ फिफ्टी पैसा हो गई, नाइन रुपीज हो गई, एट रुपीज़ फिफ्टी पैसा हो गई, एट रुपीज हो गई, ये सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसा हो गई। तो यहाँ टोटल रेवेन्यू जो होगा वो आएगा ten, nineteen, twenty seven, thirty four, forty, forty five. और मार्जिनल रेवेन्यू जो होगा 10, 9, अब देखिए 9 के बाद 8, 7, 6, 5, और एवरेज रेवेन्यू जो है 10, 9.5, 8, 8.5, 7, 7.5। तो यहाँ देखिए इस प्रतियोगिता में इस प्रकार से एवरेज रेवेन्यू गिरता हुआ होता है। थोड़ा देखिए पूर्ण प्रतियोगिता में एकाधिकार में तेज गिरता है, इसमें कम गिरता है, एवरेज रेवेन्यू बराबर demand कर, और ये मार्जिनल रेवेन्यू। एकाधिकार में जो होता है वो तेजी से गिरता है, जबकि इसमें मांग की लोच लगभग इकाई से अधिक होती है। तो इस प्रतियोगिता को हम monopolisticcompetition या एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता कहते हैं। मैं एक बार और रिपीट करता हूं, बाजार की वह कंडीशन होती है जिसमें अनेक फर्में होती है, बहुत सारी फर्में होती है, हर firm वस्तु विभेद करती है, हर firm का प्रोडक्ट अलग होता है। वस्तु विभेद क्या होता है इसको हम अगले वीडियो में अच्छे से समझेंगे कि किस प्रकार से हर firm का प्रोडक्ट दूसरे firm से अलग होता है। कुछ काल्पनिक रूप से अलग होते हैं, कुछ वास्तविक रूप से अलग होते हैं, उसकी चर्चा हम अलग से वीडियो में करेंगे, क्योंकि अगर यह सारी चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा और कंसंट्रेशन टूटेगा। तो हमको यहाँ इसमें यह ध्यान रखना है कि एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता बाजार की वह कंडीशन है जिसमें बहुत सारी फर्में होती है, किसी भी firm को आने जाने की स्वतंत्रता होती है, बहुत सारी फर्में होती है, हर firm का प्रोडक्ट दूसरे firm से अलग होता है, परंतु दूसरे firm के प्रोडक्ट उसके निकट स्थानापन्न होते हैं। दीर्घकाल में इस प्रतियोगिता में सामान्य लाभ भी मिलता है क्योंकि फर्मों को आने जाने की स्वतंत्रता होती है। इस प्रतियोगिता में फर्में विज्ञापन का सहारा लेती है। हर firm ऐसे व्यवहार करती है जैसे उसे बाजार की पूर्ण जानकारी है, बाजार के मांग वक्र की पूर्ण जानकारी है। दीर्घकाल में इसमें सामान्य लाभ की प्राप्ति होती है। तो मैं समझता हूँ ये वीडियो एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता क्या होती है इसको समझाने में आप लोगों के लिए उपयोगी रहेगा। धन्यवाद।